तो कैसे हैं आप लोग? स्कूल जिन्दगी का सबसे खुशाल वक्त होता है स्कूल में ही तुम्हें पता चलता तुम्हारी कोई ओकाद नहीं है स्कूल में ही तुम कभी न खामाने वाले दोस्त बनाते हो जिनने बोतल में भवंदर पैदा करने के लावा और कुछ नहीं आता स्कूल में ही तुम ये अलफास पहली बार बोलोगे पहले बड़ा ब्रैकेट खोलने हूँ या छोटा छोटा खोलता हूँ अरे नहीं लेकिन बड़ा तो बड़ा है ना बड़ा पहले खोलना चाहिए हाँ लेकिन फिर छोटे ये मुझे से लोडा नहीं होगा खेरिन सब के बीच में एक चीज है जो बच्चों को excited कर देती है उनका मूद बना देती है उन्हें कुछ पलो के लिए खुश कर देती है स्कूल ट्रिप स्कूल ट्रिप एक ऐसी बक्षोदी है जिसका इंतजार हर बच्चे को होता है जैसे ट्रिप का फोरम मिलता है दिमाग उसे देख के कहता है इस बार तो मचाएंगे ग्रूप उसी दिन बन जाते हैं कौन किस के साथ सोएगा मेरा मतलब है रूम शेयर करेगा इस बात का फैसला उसी दिन हो जाता है राजू आजा रिवास्तव आजा पांडे आजा चंकी तू नहीं मंगल तू आ हो गया नमचार भाई अपने भाई को बूल गया तू रंजीत के साथ चला जाना भाई तुझे पता है वाजीब तरीके से चूता है मुझे यार तू जब हगता है पुरे कमरे में बदभू फैल जाती है पिछली बार भी तूने यह किया था हमें सुनील सर के कमरे में सोना पड़ा था यार आजा तू राजू प्रिमा किचू अब कभी कभी जब थोड़े बड़े क्लास की ट्रिप जा रही होती है तो स्कूल वाले सोचते हम ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे बच्चों का अनुभव और अच्छा हो लॉंडे लॉंडियों के होटल अलग-अलग कर देते हैं ऐसा लगन आ गया दिखो दिखो वो आ गया अब वो दिन आ चुका है जिसका तुम्हें सदियों से इंतजार था तुम्हें सुभे चार बजे उठना था लेकिन तुम तो सोई ही नहीं हो क्योंकि दिल में लड़्डू नहीं परमाणू बंफूट रहे हैं ठीक डेर घंटे बाद तु पुरा भाव खाता है एक बार में बस टाट नहीं करेगा इंजन को बार बार ओन ओफ करता रहेगा जब तक बच्चे हाइप नहीं हो जाते जब तक एक बच्चा इट्स लिट ना चिला दे आखिरकार बस चलती है कुछ बच्चे आगे टीचर्स के साथ बैठे हैं तो वाटा वंडर्फुल वर्ड तक हचो शुट्टा कहा मारूंगा और पीछे बैठे बच्चे लॉंडे एक दूसरे में उंडल कर रहे होते हैं ओ याजे तो अपने बाल कहा कटाता है यार सेलोन में अच्छा और सर के एसा ही बच्चे बड़े होके मंत्रियों में चाटे लगाते हैं और कुछ बच्चे सोचते हैं इस लंबे सफर में क्यों ना अंताक्षरी खेली जाए जिसमें सिरफ वॉल्यूम बन ही गाएंगे भुक मारूं तेरे सरसे कुदने का भूत उतारूं मुह में अपना दे के शूट मारूं फिर एक मासूम बच्चा कहेगा भाई तुझे पूरा गाना आता है अगर वीडियो एक मूवी होती तो सबसे पहले मैं इसे ही मरवाता अब मुझे नहीं पता एक स्कूल कैसे चलता है और उसे कौन चलाता है प्रिंसिपल या कैंटीन वाले पाजी लेकिन इने ऐसा क्यों लगता है कि हम अमेरिकन टूरिस्ट हैं जिने देश की इतिहासिक जगाएं देखने का शोक है और टीचर्स उनके बारे में ऐसे पताते ह जैसे उन्होंने खुद बनवाया हो वो देखो बच्चो ताज महल तुम्हें पता है यह सफेद मार्बल से बना है नहीं हमें लगा शाहाचान की जवानी का कमाल है वो देखो बच्चो कुदु मिनार जो इसकी चोटी में सबसे पहले पोचे है उसे मिलेंगे 17 रुपे यह वाला तीर कमान और बिजली वाली चुइंगम एक तो यह इतनी वायाद चीज बनाई है ना आज भी कोई चुइंगम देता तो लेने में गान भटती है साला करण तो नहीं लग जाएगा खेर ऐसा ही चटर मटर चीजे लेने में सारे पैसे खतम वाकी ट्रिप चलेगी उध हो रखी हैं लेकिन जोश इतना है कि शरीर को बहने नहीं दे रहा है अब कमरे में जाते ही एक इंसान थोड़ा लेकता है आराम करता है थोड़ा चिल करता है लेकिन यहां बात रग रग में बक्चो दी दौरते बच्चों की हो रही है जो क्लास में बैठे उल्टे-पुल् और मेरी टी-शर्ट भी फट जाएगी जिससे मेरे बारा पैक एब्स रुबाली को दिखेंगे मैं रुबाली का हीरो बन जाऊंगा और तीन-चार महीने दख स्कूल भी नहीं जाना पड़ेगा वाट ड्रीम ऐसा सोचने वाने लोग एक जगा नहीं टिकते पूरे होटल मे असा लगता शादी हो रही है एक दूसरे के कमरे की घंटी बजा के भाग रहे हैं और कुछ की तो लड़ाई हो गई दोस्री के तुम मेरे कमरे में कैसे आया चांटों की बरसात हो गई गुथम गुथाय के चक्कर में कमरे का पंखा ही गिर गया होटल वाले भी अचंबित ह हो जाते हैं ये लड़ाय जमीन पर चल रही थे या सीलिंग पर दिचार आते हैं संम besser चाते लगाते हैं फरक नहीं परता तुम लड़ाय का हिससा पंखे का पैसा वशूत तये हैं और फिर वापिस अपना वाई जो टीचर स्ट्रिप पे नहीं आए उनकी खिली उड़ाना यही करते करते शाम से रात हो जाती है और रात में होती है धिचिक धिचिक बच्चा पाटी इस बच्चा पाटी में तुम्हारा मकसद होता है कोल्ड रिंग पी के नाचना और कुछ बच्चे ऐसे परताफ करते हैं जैसे उन्हें चड़ गई हो अरे भोषडी के फैंटा पी है तुने एक बार को गैस हो सकती है नशा नहीं अब जब बच्चे पसीनों में नहां लेते हैं बीडी जलाईले पे नाच-नाच के बावड़े हो चुके होते हैं तब बारी आती है तुम कोई नवाब हो अरे अगर सब कुखा रहे हैं तो मतलब मैं भी खाऊं ये कैसा पीर प्रेशर है और अगर मैं थोड़ी जित करूँ ना सर मेरे डोसे में तीन अलग-अलग रंग के बाल निकले हैं देखो बेड़े ये एक गेम है मेरे डोसे में चार अलग-अलग रं करो और स्कूल ट्रिप पे जाओ यार ताकि तुम दुनिया देख पाओ अपने दोस्तों के साथ बक्चो दी कर पाओ वैसे भी घर बैठे-बैठे कितना ही ला लोगे कैर इसी के साथ आज का भाशन यहीं खतम होता है अगर तुम लोग कोई वीडियो पसंद आई तो लाइ ओ, ऑग, साथ आई यह खोड़, ऑग, ओग ऐखोड़